Hello everybody, welcome to my channel, it's me tarot 313। So guys, कैसे हैं आप सब लोग? आज हम देखने वाले हैं persononyourmind, उनके ट्रू फीलिंग्स आप लोगों के लिए क्या हैं एंड वो नेक्स्ट मूव क्या लेंगे आप लोगों के लिए, या क्या नेक्स्ट मूव रह सकता है उनका आपकी तरफ। जो भी पर्सन आपके माइंड में है, आपने अपनी एनर्जीज़ को उनके साथ कनेक्ट करना है, उनके बारे में सोचें, मेडिटेट करें, उनका नाम थ्री टाइम्स रिपीट करें एंड अपनी एनर्जीज़ को उनके साथ अलाइन करें। वीडियो गाइस, ये जो रीडिंग है कलेक्टिव है, ओके। एंड वीडियो को लाइक आपने ज़रूर करना है रीडिंग को, ताकि आप लोगों के साथ एनर्जीज एक्सचेंज हो सकें। It's a collective energy, so किसी भी चीज़ को आपने ज़्यादा पर्सनल नहीं लेना। एक कलेक्टिव जनरल रीडिंग को आपने जनरल की तरह देखना है। जो लोग चैनल पर नहीं हुए हैं, don't forget to subscribe, like and share and press all the notification bell. Personal readings book करवाने के लिए आप लोग मेरे ईमेल पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लें, आपको सब डिटेल्स मिल जाएंगी। And follow me on my Instagram, वो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। Now let's start the reading. अपने पर्सन पे फोकस करिए, जो भी ये पर्सन है, चाहे आपका इनके साथ nocontact है, चाहे कोई लीस्ट कॉन्टैक्ट है, चाहे किसी तरह की सिचुएशनशिप है, आपके हस्बैंड है, आपके वाइफ हैं, आपके फ्योन्सी हैं, आपके लवर्स हैं, चाहे आपका उनके साथ कम कॉन्टैक्ट है, लीस्ट कॉन्टैक्ट है, या फिर सेपरेशन चल रहा है किसी वजह से, nocontact है, उनके लिए आपने इस रीडिंग को देखना है, ठीक है। देखेंगे उनके ट्रूएस्ट फीलिंग्स क्या हैं, क्या हैं उनके ट्रू फीलिंग्स एंड उनका नेक्स्ट मूव भी देखेंगे। सो लेट्स सी क्या है आपके पर्सन की फीलिंग्स, जो भी पर्सन आपके माइंड में है उनकी ट्रू फीलिंग्स क्या हैं। Let's see. So first we have Ace of Wands, it's Aries, Leo, Sagittarius, number one important हो सकता है। Then we have four of sword, Gemini, Libra, Aquarius, number four important है। Then we have three of sword, Gemini, Libra, Aquarius. इस पर्सन की एज थर्टी वन, थर्टी फोर भी हो सकती है। Number one, three, four, life path number, date of birth हो सकता है इनका। Then we have ace of sword, it's a nocontact situation. I think already breakup हो चुका है आपका इस पर्सन से, या फिर ये जो भी पर्सन आपके माइंड में है इनके साथ कुछ लोगों का यहाँ तो ब्लॉक सिचुएशन चल रहा है, otherwise it's a totally end up situation, totally breakup situation. We have the fool, Aquarius. Then we have five of cups, या Cancer, Pisces, Scorpio. Number five important दिख रहा है, नंबर इलेवन इंपॉर्टेंट हो सकता है, अदरवाइज डबल वन नंबर काफ़ी इंपॉर्टेंट दिख रहा है। We have the hangman, number twelve and three, double three number काफ़ी इंपॉर्टेंट दिख रहा है guys. And then we have eight of cups. सारे कार्ड्स यहाँ पे जो एनर्जी दे रहे हैं वो एंडिंग की सिचुएशन की एनर्जी दे रहे हैं, like it's a totally nocontact breakup situation. We have queen of pentacles, we have five of wands. या आप दोनों के दरमियान कोई ना कोई क्लैशेस हैं, कोई ना कोई डिफरेंसेस हैं। कुछ लोगों की तरफ से तो मुझे इंटरफेरेंस भी दिख रहा है थर्ड पार्टी सिचुएशन से। वी हैव डेथ। हम्म uh, मुझे यहाँ पे जो एनर्जी दिख रही है double five number, double three number, double one number काफ़ी इंपॉर्टेंट दिख रहे हैं। अदरवाइज इस पर्सन की एज मुझे थर्टी प्लस एनर्जी आ रही है आपकी या इनकी, या फिर इस पर्सन की एज, क्योंकि इनकी देख रहे हैं हम फीलिंग्स आपके लिए, तो थर्टी प्लस ये पर्सन दिख रहा है। हो सकता है आप ट्वेंटी प्लस हो सकते हो, ये पर्सन थर्टी प्लस हो सकता है। थर्टीन नंबर काफ़ी इंपॉर्टेंट दिख रहा है, थ्री वन थ्री नंबर काफ़ी इंपॉर्टेंट दिख रहा है।
Yes, it's a totally end guys, we have death. ये पर्सन आपसे वॉक अवे करके चले गए हुए हैं। इस पर्सन ने मूव ऑन कर लिया आपसे, टोटली आपके साथ एंड अप कर दिए सब सिचुएशन को। कुछ लोगों की तरफ से इंटरफेरेंस मुझे दिख रहा है, या फिर आपके इस कनेक्शन में कुछ चार से पांच लोगों का इन्वॉल्वमेंट है जिसकी वजह से शायद आपका ब्रेकअप हो गया है, या फिर किसी तरह से आपका रिलेशनशिप इस पर्सन के साथ चल नहीं सका, या या फिर मुझे लग रहा है कुछ लोग तो इस पर्सन, कुछ लोग आप और आपके पार्टनर जिनके लिए रीडिंग को देख रहे हो, जो भी पर्सन आपके माइंड में है वो और आप या तो लोगों की वजह से लड़ते रहे हो, या लोग मुझे लगता है आप लोगों को लड़वाते रहे हैं। कोई भी हो सकते हैं जो आपसे जेलस होते हैं, या फिर कुछ ना कुछ आपके आर्ग्यूमेंट्स होते रहे हैं, लड़ाइयाँ होती रही हैं, कन्फ्लिक्ट्स होते रहे हैं, झगड़े वगैरह, बहस काफ़ी ज़्यादा मुझे दिख रही है आप लोगों के इस कनेक्शन में। बिकॉज़ अभी जो है ये पर्सन डेफिनेटली देख रहा है कि इसने गलत किया है, इसको ऐसा नहीं करना चाहिए था। जो भी इन्होंने आपके साथ कन्फ्लिक्ट किए हैं, आर्ग्यूमेंट्स किए हैं, लोगों की वजह से आपसे झगड़ा हो सकता है इस पर्सन ने किया, लोगों के कहने पे, इस झगड़ों की वजह से शायद इन्होंने उस टाइम यही बेटर समझा कि आपको छोड़ दे, छोड़ जाए, क्योंकि शायद इनको लग रहा था आप इस पर्सन की लाइफ में काफ़ी ड्रामा क्रिएट कर रहे हो, जबकि अभी इस पर्सन को फील हो रहा है कि ड्रामा आप नहीं थे, ड्रामा इस पर्सन की साइड से था, क्योंकि ये पर्सन अभी भी अपनी लाइफ में ड्रामा से डील कर रहा है। कुछ लोग ऐसे हैं इस पर्सन की साइड से जो कि इस पर्सन की लाइफ में अभी भी प्रॉब्लम्स, अभी भी परेशानियां वगैरह ख़त्म नहीं हुई। उनको लग रहा था आप उसकी लाइफ में ये प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहे हो या प्रॉब्लम्स जो भी उनकी लाइफ में चल रही हैं आप उसका रीज़न हो, बट नो, वो रीज़न कोई और लोग थे जो अभी भी ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा ड्रामा में इन्वॉल्व है और अभी भी ड्रामा बहुत सारे लोगों का अपनी लाइफ में फेस कर रहा है। या फिर कुछ लोग ऐसे हैं जो कि इस पर्सन की लाइफ में बहुत ज़्यादा इंटरफेरेंस अभी भी कर रहे हैं। इनको था शायद आपके जाने से इनकी लाइफ में सुकून आ जाएगा, बट नो, ऐसा नहीं है। तो अभी किसी ना किसी तरह से इनकी लाइफ में काफ़ी ट्रांसफॉर्मेशन चल रही है, काफ़ी कुछ ये पर्सन अपनी लाइफ में सीख रहा है और इस ड्रामे को एंड करना चाहता है। वो अपनी लाइफ में जो भी ड्रामे इनके क्रिएट कर रहे हैं, इनको जिनकी रियलिटी समझ आ गई है, चाहते हैं कि उनसे भी अपनी जान छुड़वाएं और इनकी लाइफ में एक आपके साथ एक न्यू बिगनिंग करें, क्योंकि इनकी लाइफ में मुझे लग रहा है एक पार्टनर की कमी है जो कि ये चाहते हैं कि आपकी सूरत में इनको वो पार्टनर मिले। ठीक है, इस पर्सन ने डेफिनेटली आपको हर्ट किया है, या फिर हो सकता है इस पर्सन ने थर्ड पार्टी में आपको डाला है किसी वजह से। थर्ड पार्टी मुझे यहाँ पे बहुत सारे लोग दिख रहे हैं, या तो कोई कुछ लोगों की तरफ से ऑलरेडी हो सकता है किसी और के साथ, या तो इसका रिलेशनशिप हो सकता है किसी और के कहने पे यहाँ पे इन्होंने छोड़ा है। रिलेशनशिप मुझे कम लग रहा है, लेकिन मुझे लग रहा है इस पर्सन ने किसी के कहने पे आपको छोड़ा है, ऐसी एनर्जी दिख रही है। बट राइट नाउ ऐसा लग रहा है ये पर्सन बिल्कुल भी अपने आप को हील नहीं कर पा रहे, बिल्कुल भी इस ब्रेकअप से, इस पेन से ये पर्सन सफ़र कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा दुखी आपके पार्टनर ये मुझे लग रहे हैं, जो भी आपके माइंड में पर्सन है ये इस पेन से हील नहीं हो पा रहे, इस ट्रॉमा से या इस ब्रेकअप से ओवरकम नहीं कर पा रहे, ऐसी एनर्जी दिख रही है जैसे कि आपको भूल नहीं पा रहे। स्टिल ये अभी भी जहाँ पे आपके साथ इन्होंने ब्रेकअप किया था, जहाँ पे एंड अप हुआ था आपका ये कनेक्शन, ये पर्सन उधर ही स्टक हुआ हुआ है, क्योंकि ये अपनी सोच को चेंज ही नहीं कर रहे।
ठीक है, हो सकता है इनकी लाइफ में इनको बहुत ज़्यादा सेक्रीफाइसेस करने पड़ रहे हैं। आपके जाने के बाद भी इन्होंने बहुत ज़्यादा लाइफ में सेक्रीफाइस किए हैं कि किसी तरह से इनकी लाइफ सेटल हो जाए, बट नहीं, ऐसा नहीं हो हो जा रहा, क्योंकि ये पर्सन बहुत पेन में है। मुझे लग रहा है इस पर्सन ने आपको बहुत हर्ट किया, आपका दिल बहुत ज़्यादा दुखाया है, आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हुई, आपका बहुत बुरी तरह से इन्होंने दिल तोड़ा, हर्ट किया आपको, जिसकी वजह से आप भी काफ़ी कुछ प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन से गुजरे हो। आपने बहुत दुख देखा है इस पर्सन की वजह से, बट अभी ये पर्सन खुद भी बहुत ज़्यादा दुख में मुझे नज़र आ रहे हैं। ऐसा लग रहा है आप दोनों ही इस कनेक्शन में एक दूसरे से ब्रेकअप करके, या एक चाहे इसने छोड़ा है या आपने छोड़ा है, लेकिन दोनों इस छोड़ के खुश नहीं रह, रह पा रहे। ऐसी एनर्जी मुझे यहाँ पे दिख रही है। बट राइट now ऐसा लग रहा है ये काफ़ी डिसअपॉइंटेड है, बहुत ज़्यादा सैड हो रहे हैं, अकेलापन खुद को बहुत ज़्यादा ये पर्सन फील कर पा रहे हैं। इनको लग रहा है इनके साथ कोई भी नहीं है, कोई इस पर्सन का अपना नहीं है, कोई भी ऐसा इंसान नहीं है इनकी लाइफ में जो इस पर्सन को अंडरस्टैंड कर पाए, जो इस पर्सन को समझ पाए, इस पर्सन के इमोशंस को समझ पाए, या फिर इस टाइम इनको इमोशनली कोई सपोर्ट नहीं है। दैट्स वाई ये पर्सन आपको मिस कर रहे हैं, आपको याद कर रहे हैं, आपकी यादों से नहीं निकल पा रहा जो भी इन्होंने आपके साथ पास्ट में किया। सो दैट्स वाई ये कहीं ना कहीं आपके साथ अपनी लाइफ को दोबारा से स्टार्ट करने के बारे में जो है इस टाइम प्लानिंग कर रहे हैं। इनको काफ़ी ज़्यादा आपकी तरफ अट्रैक्शन है, फिजिकल सेक्सुअल अट्रैक्शन है। दैट्स वाई ये एक कोई ना कोई न्यू क्रिएटिव आइडिया सोच रहे हैं कि किसी तरह से आपके साथ इनकी लाइफ की एक नई बिगनिंग स्टार्ट हो सके। इनको पता है रिस्क लेना है इस पर्सन ने, लेकिन ये किसी ना किसी तरह से इस कनेक्शन में न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, इस कनेक्शन की रिबर्थ करना चाहते हैं ताकि इनकी लाइफ में चेंजिंग आए, ट्रांसफॉर्मेशन आए, एक अच्छी, एक बहुत ज़्यादा पॉजिटिव वे में इनकी लाइफ चेंज हो। और इनको पता है कि आपके साथ इनकी लाइफ चेंज हो सकती है, या फिर आप ही इस पर्सन को हील कर सकते हो इस दुख से, इस डिसअपॉइंटमेंट वाली एनर्जी से, इस एम्बेरसमेंट से जो इनको इस टाइम हो रही है आपको छोड़ के, इनको आप इस सब सिचुएशन से निकाल के हील कर सकते हो, क्योंकि ये पर्सन हील नहीं है। एंड ये एक न्यू चैप्टर स्टार्ट करना चाहते हैं अपने इस रिलेशनशिप का, क्योंकि आपको छोड़ के चले गए थे। मुझे लग रहा है कुछ लोग हो सकता है आपको कोई क्लैरिफिकेशन नहीं दी, बस आपको कहा कि बस ख़त्म, अब ब्रेकअप, मुझे नहीं कोई बात करनी, कोई रिलेशनशिप नहीं रखना, किसी तरह का कोई ताल्लुक़ नहीं रखना, और आपको छोड़ के चले गए। क्योंकि उस टाइम इस पर्सन ने आपको बहुत कोल्ड शोल्डर शो किया है, आपको बहुत ज़्यादा अनइमोशनल और डिटैचमेंट शो किया। बट राइट नाउ ऐसा लग रहा है ये आपको कुछ ना कुछ बहुत सारी बातें आपसे करना चाहते हैं, बहुत सारी बातें क्लियर करना चाहते हैं जो शायद पास्ट में ये आपको नहीं कह पाए थे। इस टाइम इनको इस कनेक्शन में विक्ट्री चाहिए, बिकॉज दे फील शायद इनके इस बिहेवियर की वजह से आप इनसे बहुत ज़्यादा दूर जा चुके हो, आपने अपने आप को डिटैच कर लिया है। कुछ लोग तो मुझे लग रहा है हो सकता है आपको छोड़ के किसी दूसरी या तो सिटी में चले गए थे, ठीक है, बट अभी मुझे लग रहा है ये पर्सन वापस आना चाहता है, बिकॉज बहुत ज़्यादा ये पर्सन जो है सैड हो रहे हैं, क्योंकि इनकी लाइफ में खुशी नहीं है। सो इसीलिए ये आपको अपनी लाइफ में वापस चाहते हैं, बहुत सारी चीज़ों की क्लैरिटी देना चाहते हैं, बहुत सारे चीज़ों के हो सकता है ये पर्सन आपके सामने एक्सपोज करना चाहते हैं, कुछ ऐसी चीज़ें, कुछ ऐसी बातें जो शायद पास्ट में ये समझ नहीं पा रहे थे, इन्होंने आपको समझने में बहुत बड़ी गलती जो की है वो चीज़ें अब आपको क्लियर करना चाहते हैं, ठीक है। जो लोग आप और इनके दरमियान काफ़ी ज़्यादा लड़ाई झगड़े करवा रहे थे, मुझे ऐसी एनर्जी यहाँ पे दिख रही है। अब जो लोग आप दोनों के दरमियान लाइक इस चीज़ की एक कॉज बन रहे थे, वजह बन रहे थे आप लोगों को अलग करने में, आप लोगों को सेपरेट करने में, अब शायद इस पर्सन को उनकी समझ आ चुकी है, या फिर अब ये पर्सन उन लोगों को जो इसकी ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहे थे उनको अपनी लाइफ से निकालना चाहते हैं और उनसे दूर जाना चाहते हैं, ताकि वो अपनी ज़िंदगी की एक नई शुरुआत कर सकें पॉजिटिव वे में आप लोगों के साथ। Because with the queen of pentacles उनको लगता है कि आप बहुत रिस्पॉन्सिबल हो, आप उस पर्सन को अच्छे से समझ सकते हो, आप हर चीज़ में बैलेंस कर सकते हो, आप एक अच्छे like specially if you are a female तो आप एक अच्छे जो है वो हाउस वाइफ बन सकते हो और एक अच्छे बिजनेस पार्टनर भी बन सकते हो। आप काफ़ी ज़्यादा एक खुश पर्सन हो, ठीक है, हैप्पी पर्सन हो, जो कि एक हर चीज़ को बैलेंस करना, हर चीज़ को मैनेज करना आपको अच्छे से आता है, आप हर चीज़ को मैनेज कर सकते हो। कुछ लोग तो इवन मुझे लग रहा है अपने, हो सकता है आप लोग अपने या तो वाइफ के लिए देख रहे हो या फिर अपने हस्बैंड के लिए देख रहे हो। स्पेशली अगर आप अपनी किसी वाइफ के लिए देख रहे हो तो आपको पता है कि उन्होंने आपके घर को बहुत अच्छे से संभाला था, लेकिन लोगों ने आपके दरमियान लड़ाई झगड़ा करवा के कुछ ना कुछ जो है मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्रिएट करवाई, बट अभी उनको वापस आप चाहते हो क्योंकि आप भी दुखी लग रहे हो मुझे यहाँ पे। यस, आपको पता है कि आपने उनको बहुत ज़्यादा हर्ट किया अपनी वाइफ को स्पेशली, लेकिन ये किसी जेंडर स्पेसिफिक रीडिंग नहीं है, सबके लिए ओपन है, ठीक है। यस, स्कॉर्पियो स्टार साइन भी मुझे काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिख रहा है। Now let's see more. But right now ये पर्सन है बहुत ज़्यादा सैड। जितना इन्होंने आपको दुखी किया था ये खुद भी उससे ज़्यादा कहीं दुखी हो रहे हैं राइट now. हील नहीं है ये पर्सन, ऐसा लग रहा है सो नहीं पा रहे। ये चीज़ें उनको बार बार उस पर्सन के दिमाग में जो है वो बैक टू बैक घूमती रहती हैं, उनको नहीं समझ आती कि वो किस तरह से जो है अब इन सब चीज़ों को ठीक करें, लेकिन करना चाहते हैं, प्लानिंग कर रहे हैं। उनको पता है कि आपके साथ सब चीज़ों को ठीक करने के लिए उनको कोई ना कोई खुद ही एफर्ट करनी पड़ेगी, क्योंकि जब तक कि खुद एफर्ट नहीं करेंगे तब तक कुछ भी ठीक नहीं होगा। कुछ लोगों के दरमियान मुझे फिजिकल डिस्टेंस भी दिख रहा है। इनकी लाइफ में इनको कुछ सुकून नहीं मिल रहा। अगर कुछ चीज़ें इनको कोई ऑफ़र कर भी रहा है तो ये उस चीज़ में सेटिस्फाइड नहीं हो रहे। Yes, we have a divine masculine. Yes, they feel कि ये पर्सन बहुत ज़्यादा मैनिफेस्ट कर रहा है गाइज आपको, specially if this person is a male तो ये आपका डिवाइन मैस्कुलिन है, ये पर्सन आपका डिवाइन काउंटर पार्ट है, आपको बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं और आपको बहुत ज़्यादा मैनिफेस्ट कर रहे हैं, ये प्रे कर रहे हैं। और हो सकता है मुझे लग रहा है कुछ लोगों की तरफ से एनर्जी कि ये पर्सन काफ़ी स्पिरिचुअलिटी की तरफ आ रहे हैं, स्पिरिचुअल पाथ पे आ चुके हैं, ये बहुत ज़्यादा रिलीजन को फॉलो कर रहे हैं अपने। And we have psych we have psycho crazy ex obsessed won't let go. Yes, ये पर्सन आपके पास से ऑब्वियसली है, आपका कोई बात नहीं हो रहा इनसे, ये आपके एक्स हैं और इस टाइम ये बहुत ऑब्सेस्ड हो रहे हैं क्योंकि इनको हर हाल में आप अपनी लाइफ में चाहिए हो, क्योंकि ये आपसे ओवरकम नहीं कर पा रहे। ये बहुत ज़्यादा परेशान है, बहुत ज़्यादा हर्ट मुझे दिख रहे हैं। आपकी फीलिंग्स को हर्ट करने के बाद ये पर्सन खुद भी किसी तरह से भी खुश मुझे नहीं दिख रहे।
My way. इन्होंने हो सकता है अपनी सेल्फिशनेस की वजह से, लोगों के कहने पे या फिर अपने ईगो की वजह से आपको छोड़ दिया है, लेकिन अभी ये वो करना चाहते हैं जो इनका अपना दिल है। अब इस पर्सन ने किसी की भी नहीं सुननी, क्योंकि इनको हर हाल में गाइस आप लोगों के साथ कनेक्शन ठीक करना है। ये बहुत ज़्यादा आपको याद करते करते मैनिफेस्ट बहुत ज़्यादा कर रहे हैं। दिस पर्सन इज़ प्रेइंग कि आपका किसी तरह से कनेक्शन ठीक हो जाए। वी हैव फैमिली. अगर ऑलरेडी आप इस पर्सन के साथ मैरिड हो तो ये बहुत ज़्यादा आपकी, आपको मिस कर रहे हैं, अपने बच्चों को याद कर रहे हैं और दैट्स वाई आपसे यूनियन करना चाहते हैं और अपनी जो ईगो शो की थी अब उसको रास्ते में नहीं आने देंगे, लेकिन इनका अपना जो दिल है आपसे सब कुछ ठीक करने का ये करेंगे। And if you guys are single and this person is also single, तो ये आपके साथ फैमिली बनाना चाहते हैं, क्योंकि उनको पता है you guys are like a marriage material. आप एक परफेक्ट हस्बैंड वाइफ बन सकते हो और एक परफेक्ट लाइफ पार्टनर बन सकते हो। दैट्स वाई आपके साथ फैमिली बनाना चाहते हैं। अब अपनी मर्ज़ी करेंगे। पहले इन्होंने किसी की सुन के आपको छोड़ तो दिया है, लेकिन अभी नहीं करेंगे। पहले हो सकता है इन्होंने किसी की वजह से आपके साथ ब्रेकअप किया है। We have turning your back, but they feel कि हो सकता है आप लोग इस पर्सन से अपनी आपको दूर कर चुके हो, डिटैच कर चुके हो, अब आप इनको अपनी लाइफ में वापस नहीं चाहते, लेकिन ये आपको दोबारा वापस चाहने के लिए बहुत ज़्यादा आप लोगों को लेकर यूनिवर्स से प्रे कर रहे हैं। And then we have bad credit debit. हो सकता है ये पर्सन के पास अभी कोई जॉब नहीं है या आपके जाने के बाद इनकी लाइफ में स्पेशली फाइनेंसिस को लेकर ये पर्सन बहुत ज़्यादा जो है वो सफ़र कर रहे हैं, इनके पास कुछ भी नहीं रहा। हो सकता है ये कुछ लोग जिन्होंने आपको इनके दरमियान फसाद प्रॉब्लम क्रिएट की थी, उन्होंने इस पर्सन को बहुत ज़्यादा जो है वो फाइनेंशियली लूटा है। ये एनर्जी दिख रही है। We have G P S. Yes, ये पर्सन आपको आपकी तरफ आना चाहते हैं। This person really wanna reach out to you. ये आप लोकेशन ऐसे लग रहा है सेट कर लिया, this person is on the way, बस Reconciliation होने वाला है आप लोगों का बहुत जल्द। We have getting readings. I think आप लोग काफ़ी ज़्यादा इस पर्सन को लेकर रीडिंग्स ले रहे हो जानने के लिए कि ये कब आएंगे, कब आपकी इनसे बात होगी, Reconciliation कब होगा, ये कैसा फील कर रहे हैं। तो आप लोगों को जो भी रीडिंग्स आ रही हैं you have to believe on it. Okay, आपको जो भी बताया जा रहा है रीडिंग्स में वो आपको सही बताया जा रहा है। And we have heart break. This person is totally lost. इनका दिल बहुत ज़्यादा टूटा हुआ है बुरी तरह से, बहुत ज़्यादा हर्ट हैं, बहुत अपसेट मुझे दिख रहे हैं, बहुत दुखी है ये पर्सन दिल से, और इस पर्सन को पता है कि आप ही इस पर्सन को हील कर सकते हो। सो, ऐसे लग रहा है गाइस जैसे आपके पार्टनर्स का दिल जो है वो इस टाइम जल रहा है। जैसे इन्होंने पास्ट में आपको फील करवा के आपको जलाया, आपका दिल जलाया ना, उसी तरह इस पर्सन का जो हार्ट है वो बर्न हो रहा है इस टाइम। लाइक like, बिल्कुल भी ये पर्सन जो है ना सुकून से नहीं रह पा रहे, ऐसी एनर्जी आ रही है। So bottom of the deck है we have secluded, separation, reflection, soul searching. I think आप लोगों ने इस पर्सन को रोकने की बहुत ज़्यादा कोशिश की है कि ये आपको ना छोड़ें, हो सकता है आपने कुछ लोगों जो जिनकी वजह से इन्होंने इंटरफेरेंस, जिन लोगों के इंटरफेरेंस की वजह से आपको छोड़ा है, या जिन लोगों के कहने पे इस पर्सन ने बातों में आके आपके साथ सब कुछ ख़त्म किया है, ख़राब किया है, आई थिंक शायद आप लोगों ने उनके बारे में शायद इस पर्सन को कुछ बताया भी, बोला भी छोड़ने से पहले, लेकिन मुझे लग रहा है इस पर्सन ने आपकी एक नहीं सुनी। आपने कोशिश की, ट्राई की, इस पर्सन के मिन्नतें किए, तरले किए, लेकिन ये पर्सन नहीं रुका, फिर भी इन्होंने आपको छोड़ दिया। बट राइट नाउ ये पर्सन फील कर पा रहे हैं कि जैसे इन्होंने आपके साथ किया है, अब आप भी इनके साथ वैसा ही करोगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर रिंग है। हो सकता है इस पर्सन ने या तो आपके साथ कमिटमेंट की कोई आपको रिंग दी हुई थी, या फिर इंगेजमेंट की कोई रिंग दी हुई थी और इन्होंने वो आपको वापस कर दी। बट राइट नाउ ऐसा लग रहा है जैसे इनको लगता है कि अब रिफ्लेक्ट होंगी चीज़ें, अब भी रिफ्लेक्ट कर रही हैं, जैसे इन्होंने आपके साथ किया अब आप भी वैसे करोगे। लेकिन यहाँ पे सोल सर्चिंग है, इट मीन्स कि ये पर्सन आपको ढूंढ रहा है, इस पर्सन की सोल ढूंढ रही है आपको, क्योंकि आपके बिना इस पर्सन की सोल को सुकून नहीं मिल रहा। That's why yes, off and on and hot and cold detachment ghosted. हो सकता है इन्होंने आपको गोस्ट भी किया हो कुछ लोगों ने, आपको कोई, मैंने जैसे पहले बताया, कोई क्लैरिफिकेशन नहीं दिया आपको, कुछ हैं चीज़ें ऐसी जो अभी आपको बताना चाहते हैं, क्लैरिफिकेशन देना चाहते हैं आपको, कुछ जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग्स थी आपको उनको क्लैरिफाई करना चाहते हैं, लेकिन मुझे लग रहा है इन्होंने आपको गोस्ट भी किया, जिसकी वजह से काफ़ी डिटैच हो गए थे, काफ़ी हद तक ऑन एंड ऑफ रहना स्टार्ट हो गए, आहिस्ता आहिस्ता करके फिर ऐसा लग रहा है बात ख़त्म कर दी इन्होंने। लेकिन यहाँ पे सेपरेशन है कुछ लोगों का, या डेफिनेटली अब ये पर्सन जो है काफ़ी ज़्यादा आप लोगों की तरफ सेक्सुअल और काफ़ी इमोशनल हो रहे हैं, या ये एनर्जीज मुझे यहाँ पे दिख रही हैं। Top of the deck energy है रनिंग। यस, ये पर्सन ने काफ़ी ज़्यादा भागने की कोशिश की है अपने इन इमोशन से जो आपको लेकर फील कर रहे हैं, लेकिन अभी मज़ीद भाग नहीं सकते, ये अब आपके साथ भागना चाहते हैं <laughs> ठीक है ना, आपके साथ भागना चाहता है अब ये पर्सन, या काफ़ी ज़्यादा मैनिफेस्ट कर रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा ये पर्सन जो है प्रे कर रहा है कि किसी तरह से ये हील हो जाएं इनको, क्योंकि मेडिटेशन जो है कर रहे हैं लेकिन फिर भी वो सुकून नहीं मिल रहा, क्योंकि इनको लगता है आप ही ये सब कुछ ठीक कर सकते हो इनकी लाइफ में जो भी सिचुएशन है। अब गाइडेंस देख लेते हैं, या फिर अगर आपके माइंड में कोई क्वेश्चन है किसी चीज़ से भी रिलेटेड तो देख लेते हैं उसमें एंजल्स आपको क्या आंसर दे रहे हैं। लेट्स सी, अपने माइंड में क्वेश्चन रख लो जिस बारे में आप जानना चाहते हो, तो देखते हैं क्या आपका आंसर है, एंजल्स आपको क्या आंसर दे रहे हैं उस क्वेश्चन का, या फिर ये एक आपके लिए गाइडेंस भी होगी। Okay, so we have let go. अगर आपके माइंड में कोई किसी तरह का क्वेश्चन है तो उसके लिए आपको एंजल्स कह रहे हैं कि लेट गो, आप उस चीज़ को लेट गो कर दो, क्योंकि अभी इस चीज़ को हो सकता है टाइम लगेगा, ये इतनी जल्दी होने वाली नहीं है। We have a year from now, पहले भी बॉटम ऑफ द डेक की एनर्जी थी। अगर, अगर आप इस टाइम किसी चीज़ का वेट कर रहे हो ना बहुत जल्द होने का, तो अभी आप टाइम को लेट गो कर दो, सरेंडर कर दो, किसी चीज़ को फोर्स ना करो, क्योंकि अभी से एक साल लग सकता है इस चीज़ को, ठीक है, विद इन वन ईयर ये चीज़ हो सकती है। We have get more information, आपको इस बारे में इन्फॉर्मेशन लेने की ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि एंजल्स आपको ये चीज़ बोल रहे हैं। Okay, so this is your reading, I hope this will resonates with you. मुझे कमेंट सेक्शन में फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। I hope this will helps you a lot. So मैं मिलूंगी आपको नेक्स्ट रीडिंग में, till then take care, bye.